Jai Hind दोस्तों, मेरा YouTube channel defence 93 में आप लोग का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? प्लीज़ अपना कमेंट बॉक्स में अपना राय दें। और कितने ऐसे बच्चे हैं जो एसएससी जीडी में आ, कुछ मार्क्स के लिए रह गए, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं कितने मार्क्स के लिए रह गए वो भी बताएं, क्योंकि आप लोग के लिए कुछ खुशखबरी देने वाले हैं जो बैच उन लोगों के स्पेशल फ्री एंड कॉस्ट रखेंगे उन लोगों के लिए। तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना राय दें। और आज हम बताने वाले हैं reasoning का चैप्टर वाइज, ठीक है, चैप्टर वाइज चल ही रहा है। आज मैं आपको जो बताएंगे reasoning का जो चैप्टर है वो फाइंडिंग missing one है, ठीक है। फाइंडिंग missing one से क्वेश्चन हमेशा दो या तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं reasoning में, हमेशा SSC gd में हमेशा दो या तीन क्वेश्चन। आज हम सिर्फ आठ ऐसे ट्रिक्स बताएंगे जो हमेशा आठ ही क्वेश्चन में से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मैं ऐसे क्वेश्चन दूंगा जो बताऊंगा जो कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपको हमेशा इसी टाइप के क्वेश्चन reasoning देखने को मिलेगा मिसिंग फाइंडिंग missing one में, ठीक है। तो आपको करना कुछ नहीं है, यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो अपना यूट्यूब चैनल DEFENCE93 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चे आज को मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आप लोग टेस्ट सीरीज अगर ऑफलाइन दे रहे होंगे तो ऑफलाइन नहीं दें, प्लीज़ ऑनलाइन दें, क्योंकि आप लोग को पता है कि 2019 में ऑनलाइन एग्जाम्स हुआ है और 2020 में भी होगा और जितने भी होने वाले 2021 या तो 2023 सभी अब ऑनलाइन होंगे। तो प्लीज़ ऑनलाइन प्रैक्टिस करिए। ऑनलाइन प्रैक्टिस से फ़ायदा क्या होगा कि आपको एनालिटिक्स में आपको ये चीज़ पता होगा कि आपका एक्यूरेसी क्या है, परसेंटाइल क्या है, ठीक है। जितने बेहतर आपका परसेंटाइल एक्यूरेसी होगी इतने बेहतर आपका मार्क्स रहेगा, ठीक है। तो आप जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ Pariksha Application डाउनलोड करिए, गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा आपको। और मेरा रेफरल कोड मुकेश फिफ्टी यूज़ करिए, जिसमें 50% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो 130 120 के अराउंड वन, वन ईयर के लिए आपको मिलेगा। SSC GD केस में अवेलेबल है। ऑनलाइन सेट मारिए, जितना मारना टेस्ट एक दिन में दो बार मारिए और आपको एनालाइट करिए कि आपको कितना मार्क्स आ रहा है कितना क्या आ रहा है, ठीक है। सारी डिटेल्स आपको देता है वो। तो I hope कर लिए होंगे। और अब चलते हैं वीडियोज़ की ओर। पहला क्वेश्चन जो मिसिंग वन में पूछे जाते हैं, जो हमेशा इस तरीके से क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, वो इस तरीका का आएगा। फाइंडिंग missing one में सबसे पहले आपका एक घेरा टाइप का रहेगा, ठीक है। और ये घेरे में आपको क्या करना है, इस तरीके से रहेगा, नंबर वाइज रहेगा इस तरीके से, ठीक है बच्चा, आप लोग समझ रहे होंगे इस चीज़ को। और इस तरीके से आपको देखे होंगे कभी क्वेश्चन अगर आप नहीं तो प्रीवियस ईयर अगर मार रहे होंगे तो ठीक है, प्रीवियस ईयर में ऐसे होंगे, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क्स होता है एक सौ इक्कीस, कोई भी टाइप का दिया रहेगा, इक्यासी होगा, ये उनचास होगा, यहाँ पे क्वेश्चन देख लेते हैं, तेरह होगा, ये ग्यारह होगा, ये नौ होगा, ये सात होगा। देखिए बच्चे क्वेश्चन हमको देखने की जरूरत है क्योंकि हम अपने मन से कोई क्वेश्चन नहीं बना सकते, तो ये सब चीज़ें को हमको देखना पड़ता है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन है, ऑप्शंस रहेगा, ऑप्शन जो है एक सौ अड़सठ रहेगा, दूसरा एक सौ चौवालीस है, तीसरा जो आपका रहेगा एक सौ उनहत्तर रहेगा और पांचवा चौथा जो रहेगा वो एक सौ छियानवे रहेगा, ठीक है। क्वेश्चंस यहाँ पे क्या आएगा, मतलब क्वेश्चंस मार्क्स में क्या आएगा, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको करना क्या है, कौन सा दिमाग लगाना है ऐसे क्वेश्चंस को। देखिए हम आठ तरीका बताएं, आठों तरीका में क्वेश्चन किस तरीके से पूछेगा वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए क्या करना है, इस तरीके से अगर आपको क्वेश्चन आ गया तो आपको करना कुछ नहीं है, स्क्वायर करना है, मतलब आप देखते जाएंगे कि कैसे करना है, ठीक है। देखिए आप यहाँ पे एक चीज देख रहे होंगे कि ये लाइन का ये मतलब सात का स्क्वायर उनचास, नौ का स्क्वायर उनचास, ग्यारह का स्क्वायर मतलब एक सौ इक्कीस और तेरह का स्क्वायर एक सौ छियानवे, कितना हो जाएगा बच्चा? एक सौ छियानवे। तेरह का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है या एक सौ उनहत्तर होता है वो बताइए हमको। <laughs> तो थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, मतलब राइट आंसर क्या होगा? थर्ड वाला। समझ में आया हमने क्या बोला? इस टाइप का अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन देखना है। इसके सामने वाला ये स्क्वायर होगा या तो इससे रिलेटेड ही वो होगा जो मल्टीपल हुआ होगा इससे रिलेटेड में, ठीक है। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चंस को देख लेना है। क्या किया था मैंने, यहाँ पे क्वेश्चंस मार्क था, यहाँ एक सौ इक्कीस था, इक्यासी था, उनचास था, तेरह था, ग्यारह था, नौ था और सात था। तो यह क्या करना, सात का स्क्वायर उनचास हो गया, नौ का इक्यासी हो गया, ग्यारह का एक सौ इक्कीस हो गया, तेरह का एक सौ उनहत्तर हो गया, ठीक है। ये पिछले बार क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन की ओर, ठीक है बच्चे। प्लीज वीडियोस को लाइक करते रहिए बच्चा, आप लोग के लिए ही हम वीडियोस लाते हैं। दूसरा क्वेश्चन किस तरीके से पूछ सकता है ये भी देखेंगे, ठीक है। एक इस तरीके का घेरा रहेगा दो, ठीक है बच्चा, इस तरीका का घेरा रहेगा तीन, इस तरीका का घेरा रहेगा, कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड रहेगा, ठीक है। एक दूसरे से रिलेटेड क्या रहेगा, इस तरीका से रहेगा, ऐसे बना हुआ, ठीक है बच्चा, इस तरीके से आपका यहाँ पे रहेगा इकतीस अट्ठारह, यहाँ पे सात रहेगा, यहाँ पे नौ चौंतीस उनतीस, फिर यहाँ पे रहेगा चौंतीस तैतालीस और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क्स रहेगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना, अगर इस तरीके से क्वेश्चन आ जाता है तो कैसे करना है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस को आपको करने के लिए तरीका जानना पड़ेगा कि कैसे हम सॉल्व करें। जो मल्टीपल टाइप का क्वेश्चन अगर आ जाता है, इस तरीके से अगर ऑप्शन दे देगा, अगर ऑप्शन क्या रहेगा आपको दिखा देते हैं, उन्नीस रहेगा, दूसरा ऑप्शन रहेगा सात है, तीसरा ऑप्शन है इक्यासी नहीं अट्ठारह, सॉरी अट्ठारह, और चौथा को ऑप्शन जो है वो ग्यारह है, ठीक है। इस तरीके से अगर क्वेश्चन अगर आपके सामने आता है तो आपको किस तरीके से करना है सॉल्व, इसको घबराना नहीं है, क्वेश्चंस को देखते तुरंत घबराना नहीं है, क्योंकि आप एक उम्मीद से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है, आसान तरीके से। हम पहला जो क्वेश्चन बताएं उसके क्वेश्चन अगर इस तरीके से दिखे तो आपको वही तरीका बनाना है। इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपको दिख जाए तो क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए आपको एक चीज देख रहे होंगे कि इकतीस और अठारह अगर करेंगे तो कितना होगा बच्चा, उनचास होगा, ठीक है। और उनचास किसका स्क्वायर है, सात का, क्लियर है। अब एक चीज देखेंगे, डिवाइड करेंगे क्या है, ऑप्सलेशन क्वेश्चन से डिवाइड करेंगे, क्लियर है। अब यहां पे देखेंगे चौंतीस और सड़सठ, क्योंकि सात से गुना किए, सात सत्ते उनचास, ठीक है, सात सत्ते उनचास। अब यहां पे करना है चौंतीस और उनतीस को तो तिरसठ आएगा, तो नौ को सात से गुना करेंगे तिरसठ आएगा, ठीक है। चौंतीस और ग्यारह कितना आएगा, सतहत्तर होगा, तो यहाँ पे ग्यारह से सात से गुना करेंगे सतहत्तर आएगा कि नहीं, तो यहाँ पे क्या होगा, ग्यारह होगा राइट आंसर। मतलब ऐसे अगर क्वेश्चन आपको दिख जाए तो क्या करना है, जो ऑप्शन दिखेगा, जो ऑप्शन आपको पूछ रहा है कि इसका आंसर क्या होगा, तो कहीं ना कहीं ये दोनों को ऐड करने के बाद इसी से कोई ताल्लुकात होगा। मैं समझ में आया या नहीं समझ में आया? इस टाइप का अगर क्वेश्चन अगर पूछ दे तो आपको करना क्या है, ये दोनों को जोड़ने के बाद जो भी आएगा इसका दिया हुआ या तो इसका मल्टीपल होगा आठ गुना, नौ गुना, छह गुना, दो गुना, तीन गुना, वो इस तरीके से आप देख लेंगे, ठीक है। क्योंकि दो तो आपको दे देगा, दो तो आपको रिलेट कर लेना होगा, तीसरा में आपको आंसर देना है, ठीक है। तो मैं आपको बता दिया हूं तरीका। अगला क्वेश्चन जो पूछता है, अगला पार्ट थर्ड, ये पार्ट टू हो गया। पार्ट थर्ड किस तरीके से क्वेश्चन पूछता है वो भी मैं बता देता हूं। पार्ट थर्ड का क्वेश्चन को तरीका पूछने का ये इस तरीका से है, ठीक है। पार्ट थर्ड को समझेंगे कैसे, किस तरीके से क्वेश्चन पूछ देता है, प्लीज समझने की कोशिश करिए। इसमें बोल रहा है सात पाँच, यहाँ पे छः दिया हुआ, ठीक है, यहाँ पे पाँच दिया हुआ, यहाँ इक्कीस दिया हुआ और यहाँ पे तेरह दिया हुआ है, फिर यहाँ पे दिया हुआ इक्कीस, यहाँ पे सात, यहाँ पे दिया हुआ क्वेश्चन मार्क्स, ठीक है। इसको किस तरीके से सॉल्व करना है, एक चीज ध्यान रखेंगे कि ऐसे क्वेश्चंस को अगर ऑप्शंस में रहेगा तो यहाँ पे रहेगा ऑप्शंस क्या, चार, दूसरा में आठ, तीसरा में बीस, ठीक है बच्चे, चौथा में रहेगा चौदह। देखिए ऐसे क्वेश्चंस को आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, ये दोनों को जोड़ देना है और दो से डिवाइड करना है, ठीक है, दो टर्म सेट में, मतलब सात और पांच बारह, दो छह हो जाएगा। हो सकता है कि तीन से डिवाइड हो, अगर हो सकता है इस तरीका से तीन से डिवाइड हो, ठीक है, पाँच इक्कीस और पाँच हो जाएगा आपका छब्बीस को दो से डिवाइड तेरह, इक्कीस और सात अट्ठाईस, अट्ठाईस में दो से चौदह, क्लियर है, इसका राइट आंसर फोर होगा। मतलब आपको क्या करना है कि इस टाइप का अगर क्वेश्चन दिख जाए तो सबसे पहले दोनों को ऊपर वाले को जोड़ देना है और जोड़ने के बाद नीचे वाला इसका कोई मल्टीपल होगा, इसका कोई मल्टीपल होगा, या दो गुना होगा या तीन गुना होगा या चार गुना होगा, ठीक है। आप कोशिश करें कि जिस तरीके से क्वेश्चन पूछता है उसी तरीके से सॉल्यूशन आप देने की कोशिश करें, क्योंकि आपको reasoning में हमेशा दो ऑप्शन दिए रहते हैं, इसमें दो आपको बना के दिखा दिया जाता है, तीसरा में ही आपको ताल्लुकात करना होता है, रिलेट करना होता है, ठीक है। तो आप कोशिश करेंगे किस तरीके से रिलेट करेंगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन चलेंगे जिसको पार्ट फोर बोलते हैं, ठीक है। पार्ट फोर जो क्वेश्चन आएगा वो पार्ट फोर का क्वेश्चन जो है इस तरीके से पूछा जाता है। आपका है एक बॉक्स बना रहेगा बच्चा, इस तरीके से तीन बॉक्स बना रहेगा, ठीक है। देखिए जिस तरीके से फाइंड आउट मिक्स मिसिंग का क्वेश्चन दे सकता है, मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। ऐसे में क्या रहेगा, यहाँ पे पचास दिया रहेगा, यहाँ पे इकतीस है, यहाँ पे नौ है, ठीक है, यहाँ पे बयालीस है, यहाँ पे इक्कीस है, यहाँ पे सात दिया हुआ है, फिर यहाँ पे रहेगा तैतालीस ग्यारह, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क्स रहेगा, ठीक है। ऑप्शंस में आपका जो रहेगा वो छः रहेगा, दूसरा में पाँच रहेगा, तीसरा में आपका आठ रहेगा, ठीक है बच्चे, और चौथा में जो आपका रहेगा नौ रहेगा। देखिए इस तरीके से अगर क्वेश्चंस आपको पूछ दे तो एक चीज ध्यान रख लेना, क्या ध्यान रखना है आप लोग को कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा था कि इसका आने वाली संख्या क्या आएगा, ठीक है, ध्यान देंगे, एक चीज ध्यान देंगे। देखिए एक 50 और 31 81 होगा, 81 को 9 से डिवाइड करेंगे तो 9 आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे 42 और 21 तो 63 होगा, 61 को अगर 9 से 63 को 9 से डिवाइड करेंगे तो 7 आएगा। मतलब 43 11 को अगर हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 54, 9 से करेंगे 6 आएगा। मतलब इसका राइट आंसर क्या होगा, 6 होगा। मतलब हम पहले भी बोले थे कि इस टाइप का क्वेश्चन अगर होगा तो कहीं ना कहीं मल्टीपल होगा। ये क्या होगा, मल्टीपल होगा। इसके पिछले वीडियोस में ही बताए थे राउंड फिगर में कि ये दोनों को ऐड करने के बाद अब जो भी आएगा इसका एक मल्टीपल होगा। तो इसमें आप देखे होंगे कि सभी से 9 से मल्टीपल है, क्लियर है। तो जो राइट आंसर आया वो 6 था, क्लियर है। अगला क्वेश्चन जो टर्मेटिव क्वेश्चन पूछता है आपका, ठीक है, जो जिस तरीके से टर्म से क्वेश्चन पूछ जा सकता है मिसिंग वंस में, फाइंडिंग मिसिंग वन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक ट्रायंगल टाइप का शेप दिया हुआ है, ठीक है बच्चा, इस तरीके से ट्रायंगल टाइप में शेप दिया हुआ है आपका, और यहाँ बोल रहा है कि 29 है, यहाँ पे 6 है, यहाँ पे 4 है, यहाँ पे 5 है, ठीक है, यहाँ पे 8 है, यहाँ पे 6 है, फिर यहाँ पे 7 है और यहाँ पे 55 है। अगला कुछ बोल रहा है, यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 3 है और यहाँ पे 4 है। कैसे क्या होगा तो ध्यान देंगे। एक चीज गौर करेंगे, ऐसे क्वेश्चंस में एक दूसरे से एक अगर तीन टर्म में दिया रहता है तो एक दो टर्म आपस में मल्टीपल होगा और तीसरा इसमें ऐड होगा, क्लियर है। मैंने क्या बोला कि तीन अगर टर्म होगा तो इसमें से दो कोई भी कोना वाला दो एक दूसरे से गुना होगा और एक दूसरा ऐड होगा। जैसे आप यहां देखेंगे, यहां पे एक चीज दिख रहा होगा आपको कि 6 को 5 4 से अगर मल्टीपल करेंगे और 5 को अगर ऐड कर देंगे तो कितना होगा, तो 6 चौके 24 और 5 29, क्लियर है। अब यहाँ पे आठ छक अड़तालीस और 7 55, पांच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, कितना होगा बच्चा, 19। इसका राइट आंसर क्या होगा, 19 होगा, क्लियर है। मैंने क्या बोला कि इस तरीके से क्वेश्चन आएगा तो एक टर्म वाला जो तीन टर्म दिया रहता है, तीन टर्म में एक दूसरे का मल्टीपल। देखिए reasoning में क्या है कि आप कोशिश करेंगे कि जो तीन को दिया रहेगा इसमें से एक दूसरे से कोई मल्टीपल होगा और एक इसमें कुछ ऐड होगा। कोई भी टर्म का जो अगर क्वेश्चन कुछ ही लाइन लेंथ में दिया रहे तो एक दो तीन मल्टीपल होगा और एक दो मल्टीपल होंगे और एक एडिंग होगा, क्लियर है। अगला टाइप का जो क्वेश्चन है वो इस तरीका से है बच्चा, ध्यान रखेंगे, जो क्वेश्चन हमेशा पूछा जा सकता है। देखिए क्या है क्वेश्चंस, ये इस तरीके से बना हुआ है और इस तरीके से बना हुआ है, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन आप देखने को हमेशा देखने को मिलेगा। क्या है यहाँ पे 16 दिया हुआ है, यहाँ पे 7 दिया हुआ है, यहाँ पे 555 दिया हुआ है, यहाँ पे 34 दिया हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, यहाँ पे 142 दिया हुआ है और यहाँ पे दिया हुआ है 286, ठीक है, 286। ऑप्शंस जो हमारे पास है वो है 68, 72, 70, 75, ठीक है, ध्यान देंगे, एक चीज ध्यान देंगे कि क्या कर रहा है। आपको ऐसे क्वेश्चन अगर पूछ दे, यहाँ दो सौ छियासी है, तो कोशिश करेंगे यहाँ दो सौ छियासी है, ठीक है। अगर इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपको दिख जाए, ऐसे में अगर आपको क्वेश्चन दिख जाए तो आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है बच्चा। इस तरीके से अगर आपको क्वेश्चन दिखेगा तो ये, ये जो मल्टी ये होते हैं, ये एक दूसरे से मल्टीपल होते हैं। क्या होते हैं, मल्टीपल होते हैं और कुछ एडिंग होते हैं, ठीक है, आप ध्यान रखेंगे। और टोटल संख्या को अगर जोड़ेंगे तो जो संख्या ऐड होगा वो इतना फाइनल यहाँ पे आएगा, ठीक है। मतलब ये जो संख्या है ये सभी को जोड़ने पर यहाँ पे संख्या आएगी और यहाँ पे एक दूसरे से मल्टीपल होगा और कुछ ऐड होते जाएगा। जैसे सपोज करिए ऐसे क्वेश्चन में क्या किया है, सात दूना चौदह, सात दूना चौदह और दो को जोड़ दिया सोलह होगा, सोलह दूना बत्तीस, सोलह को दो से गुना किया दो जोड़ दिया, बत्तीस दूना चौंतीस, है ना। चौंतीस को दो से गुना करेंगे तो आएगा अड़सठ और प्लस दो मतलब सत्तर। देखेंगे यहाँ पे सत्तर ऑप्शन है, क्लिक करेंगे। सत्तर दूना क्या होगा आपको बताएंगे, सत्तर दूना एक सौ चालीस और दो एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस को दो से मल्टीपल करेंगे तो दो सौ चौरासी और दो को जोड़ेंगे दो सौ छियासी। अगर हम टोटल को जोड़ेंगे कैलकुलेट करके तो पाँच सौ पचपन इसका राइट आंसर आएगा। क्लियर है? तो ऐसे क्वेश्चन बच्चे आपको दिख जाए फाइंडिंग मिसिंग वन में तो आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है। जिस तरीके से जितना क्वेश्चन आपको मैं बताया हूं उसी तरीके से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो I hope ऐसे वीडियोस आपको अच्छा लगा होगा, तो वीडियोस को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें जिससे लोगों को फायदा हो सके। दो हज़ार इक्कीस बैच का मैं अभी स्टार्ट हो चुका है मैथ और reasoning का। इस बार हम सोच रहे हैं कि मैथ और reasoning में बच्चे पचास में पचास लेके आए, ठीक है। तो I hope video अच्छा लगा होगा और मुझे लिंक जो दिया हुआ है Pariksha Application का डाउनलोड करिए और मुझे उम्मीद है कि मुझे Instagram पे भी आप फॉलो कर रखे होंगे। Jai Hind, जय भारत।